MSA स्टडी में पांच अलग अलग तरह के वेरिएशन होते हैं, उनमें से दो वेरिएशन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, एक होता है Stability और एक होता है Linearity। अक्सर ऐसा होता है कि इंडस्ट्री में इसकी जानकारी बहुत कम होती है, लोगों को या तो पता ही नहीं होता ये क्या है, या अगर पता भी होता है तो ये नहीं पता होता कि इनमें डिफरेंस क्या है। तो जब तक ये वीडियो समाप्त होगा आपको समझ में आएगा कि Linearity क्या होता है, Stability क्या होता है, क्या पर्पज़ है, क्या ऑब्जेक्टिव है इसका, और किस तरीके से अगर Linearity या Stability में कोई एरर आ रहा है तो उसको कैसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं। अक्सर हम देखते हैं हम किसी एम्प्लॉय को नौकरी पर रखते हैं और कुछ टाइम तक परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रखती है, फिर देखते हैं परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है, फिर परफॉर्मेंस ठीक हो जाती है, फिर परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है, और समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। कई बार घर में ऐसा होता है बच्चे के साथ भी कि जब बच्चा शुरू में पढ़ाई शुरू करता है तो बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहा होता है, लेकिन जब तक फाइनल्स आते हैं तब तक उसके परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं गिरनी शुरू हो जाती है। कहते हैं कि अक्सर बर्न आउट हो गया है। अगर हम बात करें with respect to stability and linearity तो कुछ कुछ इसी तरह की बातें यहाँ भी होती हैं। बट Linearity और Stability को समझने से पहले एक और स्टेटमेंट है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है, और वो है बायस। जब हम बायस की बात करते हैं तो बायस का सिंपल सा इंटेंट ये है कि हम एक स्टैंडर्ड रूम में एक सर्टन रीडिंग लेते हैं और उसके बाद जहाँ पर एक्चुअली में हम काम करते हैं, जो वर्क एनवायरनमेंट है, जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो सकता है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हो सकती है, शोर भी होगा, बहुत कुछ होगा। अब वहाँ पर जब हम उस रीडिंग को लेते हैं तो हम ये चेक करते हैं कि स्टैंडर्ड रूम में और रियल कंडीशन में जब हमने रीडिंग ली उन दोनों में क्या वेरिएशन है, इसको हम बायस कहते हैं। अब आगे बात करते हैं with respect to stability and linearity. जब हम Stability की बात करते हैं तो हम बात करते हैं variation of bias with respect to time, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ। अगर हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो हमारे यहाँ पे सर्दी भी अच्छी खासी पड़ती है, गर्मी भी अच्छी पड़ती है और बारिश भी अच्छी पड़ती है। कम से कम तीन मौसम तो हैं और प्लस एक चौथा मौसम और है जहाँ मौसम बहुत ही प्लेजेंट होता है। कई बार ऐसा होता है कि कुछ इंस्ट्रूमेंट ऐसे होते हैं कि जो अलग-अलग इन्वायरमेंट में अलग-अलग तरह से बिहेव करते हैं। इसको मैं एक एग्जांपल देके बताऊं कि जैसे पेंट शॉप में अगर आप पेंट की विस्कोसिटी चेक कर रहे हैं तो आप ये नहीं कह सकते कि अगर हमने पेंट की विस्कोसिटी फोर्ड कप से चेक करते हो, उसका हमने टाइम सेट किया कि पंद्रह सेकंड में वो विस्कोसिटी हम डिसाइड करते हैं कि होनी चाहिए, बट जैसे ही गर्मी आएगी वो विस्कोसिटी पंद्रह की जगह तेरह या बारह में हो जाएगी क्योंकि मौसम चेंज हो गया। उसी तरह से अक्सर कुछ इंस्ट्रूमेंट्स ऐसे होते हैं जहाँ पर मौसम का प्रभाव होता है, सर्दी में कुछ और, गर्मी में कुछ और, बरसात में कुछ और। तो इसको देखना बहुत ज़रूरी है कि ऐसे कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन में जहाँ पर Stability से इम्पैक्ट पड़ता है, जहाँ मौसम से इम्पैक्ट पड़ता है, over a period of time उसके अंदर बदलाव आता है, उन सब इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर हमें Stability स्टडी करनी है और ये देखना है कि वो जो बायस है वो कितना वेरी कर रहा है और जितना भी वो वेरी कर रहा है क्या वो विद इन लिमिट है या वो उस लिमिट के बाहर जा रहा है। अगर विद इन लिमिट है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर वो लिमिट से बाहर जा रहा है तो उस पर एक्शन लेने की ज़रूरत है। वहीं पर जब हम Linearity की बात करते हैं तो ये बात करता है bias over a range of that particular instrument. से फॉर एग्जांपल बात करें, अगर मान के चलिए एक वन ईयर कैलिपर है और वन ईयर कैलिपर ये 200 सौ एम एम का एज्यूम कर लीजिए, तो हम उसको जीरो पे 10, 20, 50, 100, 150, 200 तक उसे चेक करते हैं। अब हो सकता है कि शुरू शुरू में जो रीडिंग्स आ रही हैं बिल्कुल ठीक आ रही हैं, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं मे बी एरर बढ़ता जा रहा है, मे बी पॉजिटिव साइड में, मे बी या नेगेटिव साइड में। तो क्यों आ रहा है, किस लिए आ रहा है, और जितना भी एरर आ रहा है वो क्या विद इन लिमिट आ रहा है या वो लिमिट से ज़्यादा आ रहा है, उसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। इसी को हम Linearity बोलते हैं कि एक पूरे इंस्ट्रूमेंट की कंप्लीट रेंज में अलग-अलग स्टेजेस पे जितना भी एरर आ रहा है क्या वो सही है या नहीं है। और इनकेस अगर हम बहुत Stability और Linearity की बात करें, अगर कोई एरर ज़्यादा आ रहा है तो हमें इस बात को देखना ज़रूरी है कि जो हम calibration कर रहे हैं क्या वो ठीक टाइम पे कर रहे हैं। देन इस बात को भी देखना बहुत ज़रूरी है कि जो calibration हम कर रहे हैं क्या उसकी पीरियोडिक फ्रिक्वेंसी ठीक है या उसको हमें चेंज करने की ज़रूरत है। जिस तरीके से इंस्ट्रूमेंट को हम हैंडल कर रहे हैं उसको भी हमें देखने की ज़रूरत है कि क्या उसकी हैंडलिंग ठीक से हो रही है या उसको थोड़ा सा और इम्प्रूव करने की ज़रूरत है जिससे कि ये जो वेरिएशन आ रहा है इसको हम कंट्रोल कर सकें। तो अगर मैं समरी करूँ, मैंने आपसे बात की बायस के बारे में, देन उसके बाद मैंने आपसे बात की Linearity एंड Stability के बारे में। जहाँ Linearity की बात की थी कि over a period of instrument क्या वेरिएशन आता है उस इंस्ट्रूमेंट में, वो Linearity होता है। और Stability होता है कि एक ही इंस्ट्रूमेंट को जब हम अलग-अलग समय पे सर्दी गर्मी बरसात में यूज़ करते हैं तो किस तरीके का वेरिएशन आता है उसको हम अंडरस्टैंड करते हैं। मेरा जो अगला वीडियो रहेगा वो भी अगेन MSA के बारे में रहेगा। वहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अक्सर हम आर एन आर की बात करते हैं कि वो दस परसेंट के अंदर होना चाहिए, दस से तीस होना चाहिए, तीस से ज़्यादा होना चाहिए। ये क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मीनिंग क्या है, इसको समझेंगे अगले वीडियो में। रेगुलरली बहुत सारे फीडबैक आ रहे हैं आपके, प्लीज़ उसको आप कंटिन्यू रखिए क्योंकि वो हेल्प करते हैं अंडरस्टैंड करने में आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है। इस पर्टिकुलर वीडियो को आप और डिटेल में जानना और समझना चाहते हैं तो आप नीचे देखेंगे एक लिंक होगा, उसे क्लिक करेंगे तो एक ब्लॉग आपको दिखेगा, वहाँ पर और जानकारी मिलेगी इस वीडियो के बारे में। और अगर इस पर्टिकुलर वीडियो और ब्लॉग को आप पसंद करते हैं तो आप अपने फ्रेंड से और कुलीग से शेयर भी कर सकते हैं और मेरे यूट्यूब चैनल और मेरी वेबसाइट bhavya mangla डॉट कॉम को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।